दोस्तों, भारत में cricket की नींव भले ही अंग्रेजों ने रखी थी, लेकिन इस नींव को परत दर परत मजबूती और आकार देने का श्रेय सुनील गवास्कर, Lala Amarnath, Sachin Tendulkar और कपिल देव जैसे भारतीय खिलाड़ियों को जाता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है इस असीमित वकार की शुरुआत कहां से हुई थी? उस शख्स का क्या नाम था जिसने इस दृढ़ इमारत की नींव के ऊपर पहली ईंट रखी थी? भारत के गली कूचों में खेले जाने वाले इस खेल को एक एहसास और धर्म में बदलने की शुरुआत करने वाले ये शख्स भारतीय cricket के जाने माने बल्लेबाज ajay jadeja के परदादा सर ranjitsinhji vibhaji jadeja थे, जिन्हें भारतीय cricket का पिता भी कहा जाता है। तो आज के इस एपिसोड में हम रणजीत सिंह जी के परिवार और उनसे जुड़े उन सदस्यों की बात करने वाले हैं जिन्होंने भारतीय cricket इतिहास में अपना अहम योगदान दिया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंश और आप देख रहे हैं naarad tv. 10 दिसंबर 1872 को पराधीन भारत के नवानगर के सदोदर नामक गांव में एक यदुवंशी राजपूत परिवार में किसान जीवन सिंह के यहाँ रणजीत सिंह जी का जन्म हुआ था। रणजीत सिंह के दादाजी झालम सिंह जी नवानगर के राजा विभा सिंह के विश्वास पात्र सैनिकों में से थे, जिसके चलते जब विभा सिंह ने अपने बेटे कलूभा को राज्य से बेदखल कर दिया तो राज्य के नए उत्तराधिकारी के लिए 1878 में विभा सिंह द्वारा रणजीत सिंह जी को गोद में ले लिया गया था। रणजीत सिंह जी को पढ़ने के लिए राजकोट की राजकुमार कॉलेज भेजा गया, जहां उन्हें cricket और टेनिस जैसे खेलों में कई अवार्ड्स मिले। इस दौरान नवानगर राजघराने में एक महिला ने जसवंत सिंह को जन्म दिया, जिसे विभा सिंह ने अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया, जिसका कारण रणजीत सिंह जी के पिताजी की महत्वाकांक्षाओं को माना जाता है। रणजीत सिंह जी का cricket से परिचय 10 साल की उम्र में ही हो गया था और कई सालों तक वो अपने स्कूल की cricket टीम के कप्तान भी रहे थे, लेकिन इसके बावजूद उन्हें टेनिस खेलना सबसे अधिक प्रिय था। मार्च 1888 में रणजीत सिंह जी का दाखिला इंग्लैंड की कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में कर दिया गया, जहां से उनकी जिंदगी एक नया मोड़ लेने वाली थी। यहां अपनी ग्रेजुएशन पूरी करने के दौरान 1888 में रणजीत सिंह जी एक cricket मैच देखने गए, जहां cricket के स्टैंडर्ड और लोगों की भीड़ ने उनके मन में इस खेल के प्रति रोमांच पैदा कर दिया था और यहां से उन्होंने खुद को एक क्रिकेटर के तौर पर तैयार करने का मन बना लिया। इसके बाद 1891 में रणजीत सिंह जी ने अपना दाखिला कैम्ब्रिजशायर काउंटी के cricket क्लब में ले लिया और अपनी टेक्निक पर काम करना शुरू कर दिया। ये cricket का वो दौर था जब हर बल्लेबाज रन बनाने के लिए ऑफ साइड को वरीयता देता था, लेकिन रणजीत सिंह जी ने इस ढर्रे पर चलने के बजाय बिल्कुल अलग ढंग से खेलना शुरू किया और cricket जगत को लेग ग्लांस से रूबरू कराया। ससेक्स के कप्तान बिली मरकोट और सीबी फ्राई से मित्रता के चलते रणजीत सिंह जी ने ससेक्स के साथ खेलना शुरू कर दिया। साल 1986 में यॉर्कशायर और सोमरेस्ट के खिलाफ उनकी शतकीय पारियों के चलते रणजीत सिंह जी एक सीजन में 1000 रन बनाने वाले दूसरे बल्लेबाज बन गए। फर्स्ट क्लास cricket में अपने शानदार प्रदर्शन के बावजूद भी रणजीत सिंह जी को इंग्लैंड की नेशनल cricket टीम में जगह नहीं मिल पा रही थी, जिसके पीछे का कारण उनके सांवले रंग को और उनके भारतीय नागरिक होने को माना जाता है। रणजीत सिंह जी को अपने करियर के दौरान कई बार अपने सांवले रंग के कारण बदनामी का सामना करना पड़ा था, जहां कुछ लोगों का कहना था कि एक सांवले रंग का भारतीय इंग्लैंड की टीम में कैसे खेल सकता है। लेकिन आखिरकार 16 जुलाई 1896 का दिन cricket इतिहास में एक नई रोशनी लेकर आया, जब रणजीत सिंह जी ने अपने टेस्ट करियर का आगाज किया। पहली पारी में बासठ रन बनाने के बाद इंग्लैंड को फॉलो ऑन करने को कहा गया, तो दूसरी पारी में भी बेहतरीन बल्लेबाजी का प्रदर्शन करते हुए रणजीत सिंह जी ने एक सौ चौवन रनों की नाबाद पारी खेली। इसके बाद दर्शकों के बीच रणजीत सिंह जी एक बड़ा नाम बन गए थे। लोग उनके नाम पर मैदान में जमा हो जाते थे। लेग साइड में उनके शॉट्स ने इंग्लैंड के दर्शकों को एक भारतीय क्रिकेटर का मुरीद बना दिया था। 22 अगस्त 1896 के दिन ससेक्स की तरफ से खेलते हुए उन्होंने इस मैच के आखिरी दिन दो शतक लगाने जैसा अविश्वसनीय कारनामा भी कर दिया था। 1896 में अपने शानदार प्रदर्शन के आधार पर रणजीत सिंह जी को Wisden cricketer of the year चुना गया। इस साल रणजीत सिंह जी ने फर्स्ट क्लास cricket में कुल 2780 रन बनाकर इंग्लैंड के महान क्रिकेटर डब्ल्यू जी ग्रेस का रिकॉर्ड तोड़ा था। साल अठारह सौ सत्तानवे में रणजीत सिंह जी ने the Jubilee book of cricket नाम से एक किताब भी लिखी थी। अठारह सौ सत्तानवे के ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर खराब स्वास्थ्य के बाद भी इन्होंने शानदार प्रदर्शन करते हुए चार सौ सत्तावन रन बनाए थे। हालांकि उनका यह प्रदर्शन इंग्लैंड को सीरीज नहीं जिता पाया था। अप्रैल अठारह सौ अट्ठानवे में रणजीत सिंह जी भारत आए, जहां नवानगर के भावी सम्राट पर अब भी प्रश्न चिन्ह लगा हुआ था, जिसके चलते रणजीत सिंह जी को उम्मीद थी कि उनका अधिकार उन्हें मिल सकता है। मार्च 1899 तक भारत में रहने के दौरान रणजीत सिंह जी की तबीयत में बहुत सुधार हो गया था, जिसके चलते उनकी बल्लेबाजी में एक अलग धार नजर आने लगी थी। जून 1899 में उन्होंने फर्स्ट क्लास cricket में 1000 रन बनाए थे, जिसमें चार शतक भी शामिल थे। इसके अलावा इंग्लैंड आने के बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने पहले मैच की पारी में बयालीस और दूसरी पारी में तिरानवे रन बनाए थे। जून 1899 में रणजीत सिंह जी को ससेक्स का कप्तान बनाया गया, जिसके बाद उन्होंने इस टीम की खराब गेंदबाजी लाइनअप को सुधारने पर जोर दिया था। रणजीत सिंह जी ने अपने करियर का आखिरी टेस्ट मैच 24 जुलाई 1902 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था। रणजीत सिंह जी ने अपने टेस्ट करियर में कुल 15 मैच खेले थे, जिसमें उनके आठ सौ नवासी रन हैं। अगस्त 1906 में जसवंत सिंह के निधन के बाद 1907 में रणजीत सिंह जी नवानगर के राजा बने और उन्होंने अपने राज्य के विकास के लिए बहुत से काम किए, जिसके प्रमाण आज भी गुजरात के जामनगर में देखे जा सकते हैं। पहले विश्व युद्ध के दौरान शिकार खेलते हुए रणजीत सिंह जी को अपनी एक आंख गंवानी पड़ी थी, जिसके चलते इनका फर्स्ट क्लास cricket करियर भी खत्म हो गया था। रणजीत सिंह ने अपने फर्स्ट क्लास cricket में कुल 307 मैच खेले थे, जिसमें उनके रनों और विकेटों का आंकड़ा चौबीस हजार छह सौ बानवे और एक सौ तैंतीस है। फर्स्ट क्लास cricket करियर में इन्होंने बहत्तर शतक और 109 अर्धशतक भी लगाए हैं, जो अपने आप में एक अविश्वसनीय आंकड़ा है। 2 अप्रैल 1933 को एक बीमारी के चलते इस महान शासक और क्रिकेटर ने दुनिया को अलविदा कह दिया, जिसके दो साल बाद 1935 को पटियाला के महाराज भूपेंद्र सिंह जी ने फर्स्ट क्लास cricket टूर्नामेंट का शुभारंभ किया, जिसका नाम रणजीत सिंह जी के सम्मान में रणजी ट्रॉफी रखा गया था। रणजीत सिंह जी के बाद इनके भतीजे दिग्विजय सिंह जडेजा को नवानगर का राजा बनाया गया। उन्होंने 1919 से उन्नीस तक ब्रिटिश इंडियन आर्मी में अपनी सेवाएं दी थीं। 7 मार्च 1935 को दिग्विजय सिंह की शादी बाईजी राय श्री कंचन कुंवरबा साहिब के साथ हुई, जिन्होंने एक बेटे और तीन बेटियों को जन्म दिया था। 70 साल की उम्र में 3 फरवरी 1966 को दिग्विजय सिंह जडेजा का निधन हो गया, जिसके बाद नवानगर का राजा उनके बेटे शत्रुशियाल सिंह को बनाया गया, जो महाराजा कहलाने वाले इस वंश के आखिरी शख्स थे। इसके अलावा शत्रुशियाल सिंह एक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर भी थे, जिन्होंने अपने करियर में सौराष्ट्र से खेलते हुए कुल 29 मैचों में हिस्सा लिया था और एक हजार इकसठ रन बनाए थे, जिसमें उनका सबसे अच्छा प्रदर्शन नाबाद एक सौ चौसठ है। रणजीत सिंह जी के एक और भतीजे दिलीप सिंह भी एक जाने माने क्रिकेटर रह चुके हैं। 13 जून 1905 को जन्मे दिलीप सिंह ने अपने करियर में कुल 12 टेस्ट और 205 फर्स्ट क्लास मैच खेले हैं, जिसमें इनके रनों का आंकड़ा 16,000 के लगभग है। इनके चाचा की तरह इनके सम्मान में भी आगे चलकर फर्स्ट क्लास cricket टूर्नामेंट का नाम दिलीप ट्रॉफी रखा गया। कुमार छत्रपाल सिंह और इंद्रजीत सिंह जैसे अन्य फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स से सजे इस परिवार में दौलत सिंह जडेजा और ज्ञानबा जडेजा के घर ajay jadeja का जन्म हुआ था। 1 फरवरी 1971 को जन्मे ajay jadeja रिश्ते में रणजीत सिंह जी के परपोते और दिलीप सिंह जी के भतीजे हैं। हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली जैसी टीमों के लिए डोमेस्टिक cricket खेलने के अलावा ajay jadeja ने भारतीय cricket टीम को भी कई अहम मुकाबलों में जीत दिलाई है। ajay jadeja ने भारत के लिए 115 टेस्ट मैचेस और एक सौ छियानवे वनडे मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 9000 रन बनाए हैं। लेकिन कई उपलब्धियों से भरा यह करियर तब अंधकार में आ गया जब इन पर मैच फिक्सिंग जैसा संगीन आरोप लगाया गया, जिसके चलते इन्हें 5 सालों तक टीम से दूर रहना पड़ा। इसका परिणाम यह हुआ कि इस उभरते सितारे का करियर समय से पहले ही खत्म हो गया। बात करें इनकी निजी जिंदगी के बारे में तो इनका विवाह अदिति जेटली के साथ हुआ है, जिन्होंने 2 बच्चों को जन्म दिया, जिनका नाम है अमान और अमीरा। इसके अलावा cricket से संन्यास लेने के बाद ajay jadeja ने 2003 में आई फिल्म खेल और 2009 में आई पल पल दिल के पास जैसी फिल्म में काम किया है। तो दोस्तों, आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही रोचक वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहें naarad tv के साथ। साथ ही साथ हमें फॉलो करें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले एपिसोड में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।